जय माता दी दोस्तों, welcome back. मैं आपका अपने चैनल helpinghousewife में स्वागत करती हूँ। कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज मैं आपको बताऊंगी एक और लक्षण के बारे में जो कि एकदम अलग है। वीडियो को पूरा देखें तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे। पहले तो बता दूं कि मेरा चैनल लड़का और लड़की में कोई भेदभाव नहीं करता, ना ही मैं इस चीज़ को बढ़ावा देती हूँ। यह वीडियो केवल और केवल प्रेग्नेंट लेडी की जिज्ञासा व उत्सुकता को कम करने के लिए बनाई गई है। pregnancy में कभी-कभी अनार इतने पसंद होते हैं किसी-किसी को कि डेली खाने का मन करता है, और किसी-किसी प्रेग्नेंट लेडी को अनार बिल्कुल भी पसंद नहीं होते। कि वैसे भी आम लोगों को अनार बहुत ही कम पसंद होते हैं, बहुत ही कम लोग होते हैं जिन्हें अनार खाना बहुत अच्छा लगता है। बहुत ही लेस मात्रा में आप देखेंगे, बहुत ही कम लोग मिलते हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसी प्रेग्नेंट लेडी है जो रोज़ अनार खाती है, उसको रोज़ अनार खाना पसंद है, डेली खरीदती है, उसका इतना मन करता है अनार खाने का बहुत ज़्यादा, तो यह लक्षण अनार खाने का यह लक्षण लड़का होने की तरफ ही इशारा करता है। जब pregnancy में पेट में बेटा कंसीव किया होता है तो उस लेडी को बहुत ज़्यादा अनार पसंद होता है, बट प्रेग्नेंट लेडी को लगातार अनार खाने से बच्चे को नुकसान हो सकता है, इसलिए ज़्यादा अनार नहीं खाना चाहिए डेली। कभी कभार आप खा सकते हैं, बट डेली खाना अनार बहुत नुकसानदायक साबित होता है। अनार खाने का यही लक्षण, जो अनार बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं, यही baby boy होने की तरफ इशारा करता है। अनार अधिक से अधिक पसंद होना ही baby boy होने का लक्षण होता है। अनार का दूसरी तरह का सिम्टम्स ये है कि अनार सपने में दिखाई देना, या फिर कि प्रेग्नेंट लेडी के घर वालों को अनार सपने में दिखाई देना, या प्रेग्नेंट लेडी को खुद ही अनार सपने में दिखाई देना, यही इसका लक्षण होता है कि आपने baby boy को कंसीव किया है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखिए। और ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you, thanks for watching.